दोस्तों, आज से ना दस दिन पहले मैंने ट्विटर पे पोस्ट किया था कि मैंने यहाँ पर जो steam deck है उसे मंगा लिया था, तो देख सकते हो। और पिछले दस दिन से मैं इसको रेगुलरली यूज़ कर रहा हूँ। ये मेरा पहला जो Handheld console है, इससे पहले मैंने आज तक कभी जैसे निंटेंडो स्विच वगैरह रहते हैं उनको भी कभी यूज़ नहीं किया था। और मेरा जो एक्सपीरियंस रहा है ना भाई इसके साथ, वो भाई एकदम नेक्स्ट लेवल का रहा है gaming वाइज। और आप में से बहुत सारे लोगों को पता होगा कि मैंने कुछ टाइम पहले Playstation 5 भी परचेज किया था, लेकिन जब से मैं यहाँ पर ये जो Handheld console use कर रहा हूँ तब से मैंने भाई जो Playstation 5 है उसे ऑन भी नहीं किया था। अभी इस वीडियो को चालू करने से पहले ही मैंने इसको ऑन किया है, मेरे पीछे चल रहा है जैसा आप देख सकते हो। और Handheld console की ना मुझे एक चीज़ बहुत सही लगी, अगर आपको gaming करनी है आप कहीं पर भी कर सकते हो, चाहे आप ट्रैवल कर रहे हो, कार में बैठे हो, आप बाथरूम में बैठे हो। और इसी वजह से ना मुझे यहाँ पर ये जो Handheld console है ना gaming के लिए बहुत ही सही लगी। लेकिन obviously PlayStation 5 PlayStation 5 है, जो पावर आपको मिलती है, जो उसमें एक्सक्लूसिव गेम्स हैं, वो आपको यहाँ पर ये जो Handheld console है इसे मैच नहीं कर सकते। तो Playstation 5 के साथ अगर आपको Handheld console वाली फीलिंग चाहिए ना, तो कुछ दिन पहले मैंने यहाँ पर मंगाया था backbone one controller for PlayStation 5। आप देख सकते हो इसकी जो पैकेजिंग है किसी भी Playstation के जो प्रोडक्ट्स ही रहती है वैसी है, क्योंकि ये एक ऑफिशियली लाइसेंस प्रोडक्ट है फॉर Playstation 5, तो कंपैटिबिलिटी का भी यहाँ पर कोई इशू रहने वाला नहीं है। तो आज की वीडियो में हम इसकी अनबॉक्सिंग करेंगे और देखेंगे भाई कैसा ये Controller है। और ये जो Controller है वैसे अभी india में ऑफिशियली लॉन्च नहीं हुआ है, लेकिन अगर आपने इसको खरीदना होगा तो इस वीडियो के यूट्यूब शॉपिंग लिस्ट में आपको इसका जो लिंक मिल जाएगा, तो वहाँ से आप इसको परचेज कर सकते हो। तो बिना किसी तरीके स्टार्ट करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग से। लेकिन वीडियो पसंद आए वीडियो लाइक कर देना, और इस तरह का कंटेंट देखना चाहते हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो। तो ये हमारा Playstation Backbone Controller का बॉक्स। और ये जो Controller है ना, जैसा यहाँ पर आप देख सकते हो इसकी जो लुक है यहाँ पर एग्जैक्टली सिमिलर सी है जैसे आपको Playstation के कंट्रोलर्स की मिलती है, वाइट कलर का है। इससे पहले I think ये ब्लैक कलर में भी लॉन्च हुआ था, लेकिन ये जो Controller है ये Playstation सर्टिफाइड है, तो यहाँ पर ऑफिशियली लाइसेंस्ड है। तो Playstation 5 के जो Controller की लुक मिलती है आपको वाइट कलर की। और ये जो Controller है यहाँ पर ये iPhone सपोर्टेड ही है, तो यहाँ पर लाइटनिंग पोर्ट रहेगा। आ, उसके अलावा यहाँ पर पीछे की तरफ भी बाकी सब चीज़ें लिखी हुई हैं। तो जल्दी से ये जो बॉक्स है इसे ओपन करते हैं और देखते हैं हमारा Controller. तो सबसे पहले यहाँ पर backbone की एक ब्रांडिंग है और इस बॉक्स को भी ओपन कर लेते हैं। और जो Controller है जैसा यहाँ पर आप देख सकते हो ये कुछ इस तरह से आपको मिलता है। तो सबसे पहले यहाँ पर ऊपर एक कार्ड सा है, तो इंस्ट्रक्शन है कैसे आपको इसको इंस्टॉल करना है। और उसके अलावा इसका जो Controller है उसको निकाल लेते हैं। और ये रहा हमारा Playstation Backbone Controller, काफ़ी बढ़िया लग रहा है। इसको एक बार साइड में रखते हैं, बाकी जो बॉक्स का कंटेंट है उसे चेक कर लेते हैं। और उसके अलावा यहाँ पर ऑब्वियसली कुछ यूज़र मैनुअल है, तो प्ले सेफ, तो ये सारी इंस्ट्रक्शन है। और इसके बाद आपको यहाँ पर एक और छोटी सी एसेसरी मिलती है। एक्चुअली ये बॉक्स पर ही चिपकी हुई है तो इसको मैं निकाल लेता हूँ। और एक्चुअली एक अडेप्टर है फॉर iPhone 13 Pro, iPhone 13 Pro Max के लिए, या फिर आप बोल सकते हो iPhone 14 Pro या फिर iPhone 14 Pro Max के लिए, क्योंकि यहाँ पर सिमिलर ही फोन्स हैं, तो कुछ इस तरह से ये दिखता है। लेकिन इनमें से मेरे पास कोई भी फ़ोन नहीं है तो इसको मैं साइड में रख देता हूँ। लेकिन अब आते हैं हमारे Backbone One Controller की तरफ। तो देख सकते हो यहाँ पर इस Controller की जो लुक है वो काफ़ी हद तक यहाँ पर जो आपको Playstation 5 का जो कंट्रोल मिलता है वैसी आपको दी हुई है। यहाँ पर जो कलर वगैरह वो यहाँ पर काफ़ी हद तक सिमिलर है, जो यहाँ पर मटेरियल भी यूज़ हुआ है वो भी मैं बोला कि काफ़ी बढ़िया है, क्योंकि ऑफिशियल Playstation लाइसेंस प्रोडक्ट है। तो यहाँ पर जो आपको बटन्स वगैरह मिलते हैं वो आपको यहाँ पर Playstation जैसे ही मिलते हैं। लेकिन यहाँ पर जो जॉयस्टिक का जो लेआउट है वो काफ़ी हद तक जैसे आपको एक्सबॉक्स के जो कंट्रोल मिलता है या फिर निंटेंडो स्विच में भी आपको इसी तरह से डायगोनल जो जॉयस्टिक मिलती है, तो वैसे आपको यहाँ पर कुछ दी हुई है। उसके अलावा यहाँ पर जो डी पैड है वो भी यहाँ पर आप देख सकते हो काफ़ी हद तक Playstation 5 जैसे ही है, ट्रांसपेरेंट सा। लेकिन इसकी जो फील है वो मैं बोलूँगा कि उतनी अच्छी नहीं है जितनी आपको Playstation 5 Controller में मिलती है।
उसके बाद यहाँ पर कुछ और बटन हैं, जैसे मेन्यू बटन है स्क्रीनशॉट का एक बटन है जिससे आप जो गेम प्ले रिकॉर्ड भी कर सकते हो। यहाँ पर backbone ऐप का डेडिकेटेड बटन आपको मिलता है। उसके बाद ऊपर की तरफ़ इसके जो शोल्डर और ट्रिगर बटन है तो यहाँ पर L one L two और R one R two button आपको यहाँ पर दिए हुए हैं। और ये जो ट्रिगर्स हैं, यहाँ पर ये एनालॉग ट्रिगर्स हैं। उसके अलावा Controller के नीचे आपको यहाँ पर 3.5 हेडफोन जैक दिया हुआ है, जो कि iPhone में आपको नहीं मिलता है तो यहाँ से आप उसको एक्सेस कर सकते हो। उसके अलावा यहाँ पर आपको जो लाइटनिंग पोर्ट भी दिया हुआ है तो यहाँ पर ये पास थ्रू चार्जिंग सपोर्ट करता है। तो gaming करते टाइम अपना जो फोन वगैरह आप इससे चार्ज भी कर सकते हो डायरेक्टली। तो ओवरऑल जो Controller की लुक है या फिर इसकी जो बिल्ड क्वालिटी है, मैं बोलूँगा कि एकदम टॉप नॉच है और इन हैंड जो ये Controller है काफी बढ़िया फील हो रहा है। और उसके अलावा यहाँ पर जो लाइटनिंग पोर्ट आपको दिया हुआ है तो अपना iPhone वगैरह आप यहाँ से अटैच कर सकते हो। और अपना फोन लगाने के लिए आपको इस तरह से इसको एक्सटेंड करना होगा और यहाँ पर पीछे की तरफ आपको इसकी जो Playstation 5 की ब्रांडिंग दिख जाएगी। तो जल्दी से मैं अपना जो फोन है इसमें लगा लेता हूँ और मेरे पास यहाँ पर है iPhone 13, लेकिन इसमें यहाँ पर आप iPhone 6 के बाद जितने भी फोन है अभी तक यूज़ कर सकते हो। और लगाने का प्रोसेस तो एकदम सिंपल ही है। यहाँ पर अपना जो फोन है इस तरह से रखकर आपको लाइटनिंग पोर्ट में इस तरह से अटैच कर लेना है। और जैसे आप ये जो Controller लगाओगे तो सबसे पहले यहाँ पर आपको जो backbone ऐप है उसे इंस्टॉल करने का बोलता है, तो इसको मैं यहाँ पर इंस्टॉल कर लेता हूँ जल्दी से। तो अब यहाँ पर हमारा जो Playstation 5 है Handheld console बन गया है और यहाँ पर अपनी जो Playstation की गेम्स हैं इस फोन में खेल सकते हो। लेकिन ऑब्वियसली आपको यहाँ पर जो PS remote play app है उसे इंस्टॉल करना होगा। तो यहाँ पर मैंने इंस्टॉल कर लिया, तो इसे ओपन कर लेते हैं। और ऑब्वियसली यहाँ पर अपना Playstation कनेक्ट करने के लिए अपने जो Playstation में आपको यहाँ पर रिमोट प्ले वाला ऑप्शन है उसको इनेबल करना होगा। उसके बाद अपना जो Playstation है यहाँ पर आप कनेक्ट कर सकते हो। और अभी मेरा फोन और Playstation है वो सिमिलर यहाँ पर नेटवर्क पे है, तो देख सकते हो हमारा जो Playstation है यहाँ पर कनेक्ट हो गया है। और अब मैं डायरेक्टली जो Playstation की गेम्स हैं अपने इस Handheld console में खेल सकता हूँ। और अगर आप Playstation के साथ रिमोटली खेल रहे हो तो मुझे लगता है कि जो सबसे सही तरीका है वो है यहाँ पर Playstation प्लस सब्सक्रिप्शन, क्योंकि ऑब्वियसली रिमोटली प्ले में आप यहाँ पर डिस्क वगैरह तो चेंज नहीं कर सकते हो। और जिस टाइम तक मैं वीडियो बना रहा हूँ तब तक यहाँ पर कुछ सेल डिस्काउंट वगैरह भी है। और Playstation प्लस सब्सक्रिप्शन के साथ यहाँ पर आपको तीन तरह के प्लान मिलते हैं, जैसे एसेंशियल, एक्स्ट्रा और डीलक्स। एसेंशियल प्लान के साथ आपको यहाँ पर एक लिमिटेड गेम्स की लाइब्रेरी मिलती है, लेकिन जो गेम्स हैं यहाँ पर वो भी काफी सही है। जैसे यहाँ पर आपको गॉड्स ऑफ वॉर 2018 वाली आपको यहाँ पर मिल रही है, द लास्ट ऑफ अस यहाँ पर आप देख सकते हो। उसके अलावा अनचार्टेड 4 भी आपको यहाँ पर मिल रही है, डेज गॉन। तो एसेंशियल प्लान के साथ भी आप यहाँ पर बहुत सारी जो गेम्स है उसे एंजॉय कर सकते हो। लेकिन इसके अलावा एसेंशियल प्लान में आपको कुछ गेम्स भी फ्री मिलती है हर महीने। जैसे इस मंथ यहाँ पर मास इफेक्ट और बायोम्यूटेंट जैसी गेम्स फ्री है। और अगर आपने 12 मंथ की सब्सक्रिप्शन ली हुई है तो 36 गेम्स तो आपको यहाँ पर ऐसे ही मिल जाती है फ्री में। तो एसेंशियल वाले जो प्लान में भी आप बहुत सारी गेम्स खेल सकते हो। और एसेंशियल जो प्लान है वो यहाँ पर सिर्फ 499 से शुरू होता है। उसके अलावा यहाँ पर जो एक्स्ट्रा वाला प्लान है उसमें यहाँ पर और भी आपको जो बेनिफिट्स मिलते हैं जो कि आपको एसेंशियल में तो मिलते ही हैं, लेकिन उसके अलावा यहाँ पर आपको 400 से भी ज्यादा गेम्स का जो एक गेम कैटलॉग दिया हुआ है। तो चाहे आपको फार क्राई 5 खेलनी हो या फिर उसके अलावा अगर आपको जैसे स्पाइडरमैन माइल्स मोरालेस खेलनी हो या फिर Guardian of the Galaxy, Ghost of the Tsushima, उसके बाद रिटर्नल्स है, डीमन सोल, असैसिन क्रीड की जो सीरीज है वो यहाँ पर आप खेल सकते हो। और देख सकते हो यहाँ पर काफ़ी बड़ी सी एक लाइब्रेरी है। तो जितने भी गेम्स हैं आप यहाँ पर जो रिमोट प्ले के थ्रू खेल पाओगे। उसके अलावा Playstation प्लस में जो नेक्स्ट प्लान है वो यहाँ पर है डीलक्स। तो एसेंशियल और एक्स्ट्रा में जो भी आपको गेम्स मिल रही थी वो तो मिल ही रही है, लेकिन उसके अलावा यहाँ पर जो आपको क्लासिक कैटलॉग भी देखने को मिलता है। और इसमें यहाँ पर आपकी जो Playstation 2, Playstation 3 की और जो भी जितने भी क्लासिक गेम्स रहती हैं वो सारी आपको यहाँ पर दिख जाएंगी। तो डीलक्स प्लान में क्लासिक गेम्स के अलावा यहाँ पर आपको गेम ट्रायल भी देखने को मिलते हैं। तो जो भी नई गेम्स वगैरह आती हैं तो उसके आप जो ट्रायल्स खेल सकते हो। जैसे यहाँ पर साइबर पंक आपको मिलती है, उसके अलावा यहाँ पर Uncharted Legacy of Thief collection है, उसको आपको खेलना है थोड़ी देर के लिए तो यहाँ पर आपको दो घंटे का जो ट्रायल मिलता है तो खरीदने से पहले आप यहाँ पर ट्राई कर सकते हो गेम्स। तो हैंड एंड कंसोल में रिमोट प्ले के साथ आप यहाँ पर जो प्ले स्टेशन प्लस की अगर सब्सक्रिप्शन खरीदना चाहते हो तो डेफिनेटली यहाँ पर एकदम सही टाइम है। और वीडियो बनाने तक जैसा यहाँ पर आप देख रहे हो कुछ डिस्काउंट भी चल रहा है। और मुझे लगता है कि जो एक्स्ट्रा प्लान है यहाँ पर ट्वेल्व मंथ्स का टू नाइन नाइन एकदम वैल्यू फॉर मनी है। तो मैं ये वाला जो है इसे परचेज कर लेता हूँ। बाकी आप अपने हिसाब से कोई भी प्लान है उसे चूज़ कर सकते हो। तो यहाँ पर हमने जो प्ले स्टेशन एक्स्ट्रा वाला प्लान है उसे परचेज कर लिया है, देख सकते हो। और अब मैं यहाँ पर जो सारी गेम्स हैं इस छोटे से हैंड हैंड कंसोल में रिमोट प्ले के थ्रू खेल सकता हूँ। तो सबसे पहले यहाँ पर डेथ स्ट्रैंडिंग है उसे इंस्टॉल कर लेता हूँ और इसे डाउनलोड पे लगा देते हैं। लेकिन ओवरऑल अगर आपको प्ले स्टेशन 5 की जो गेम्स हैं उन्हें यहाँ पर रिमोटली खेलना है तो ये जो कंट्रोलर है backbone controller, साथ में यहाँ पर जो रिमोट प्ले के थ्रू यहाँ पर आप काफ़ी बढ़िया तरीके से गेम्स खेल सकते हो। और देख सकते हो यहाँ पर जो इनपुट लैग है वो एक तरह से ना के बराबर है और काफ़ी रिस्पॉन्सिव यहाँ पर ये जो कंट्रोलर है। बाकी इन हैंड फील जो इस कंट्रोलर की है वो काफ़ी बढ़िया लग रही है, ऐसे ही लग रहा है कोई एक तरह से मिनी कॉन्सोल हो। बाकी गेम हमारी यहाँ पर चालू हो गई है और देख सकते हो जो गेम है वो काफ़ी सही लग रही है और किसी तरह से मुझे जैसे कोई भी इनपुट लैग वगैरह नहीं दिख रहा है। और यहाँ पर जैसे बताया था आपको यहाँ पर जो एनालॉग ट्रिगर्स मिलते हैं तो जितना आप प्रेस करोगे उतना यहाँ पर जो स्पीड रहती है जो कार वगैरह की अगर आप रेसिंग गेम खेलते हो। और ओवरऑल दिखने में काफ़ी सही लग रही है। वैसे 720p यहाँ पर जो रेजोल्यूशन आपको मिलेगी, लेकिन मोबाइल स्क्रीन के हिसाब से मुझे लगता है कि यहाँ पर जो 720p भी काफ़ी होता है। और ऐसा ही लग रहा है जैसे किसी भी जो मिनी हैंड हैंड कंसोल में गेम खेल रहा हूँ।
तो जैसे यहाँ पर मेरा जो Playstation 5 है और इसको मैंने अपने प्रोजेक्टर के साथ कनेक्ट किया है और रिमोट प्ले के थ्रू यहाँ पर मैं जो होराइजन जीरो डॉन है इसे खेल सकता हूँ। और देख सकते हो किसी तरह से कोई भी यहाँ पर डिले या फिर इनपुट लैग मुझे नहीं दिख रहा है।
बाकी इस टाइम पे मैं अपने लिविंग रूम में हूँ और यहाँ से भी मैं जो अपने प्ले स्टेशन 5 की जो गेम्स है उसे खेल सकता हूँ रिमोटली। बाकी कंट्रोलर की कॉन्स की बात करूँ तो कुछ ऐसे बटन हैं जो आपको इसकी जो स्क्रीन को टच करके एक्सेस करना होगा। जैसे यहाँ पर जो प्ले स्टेशन का बटन है उसको आपको इसी तरह से एक्सेस करना है। यहाँ पर आपको कोई भी डेडिकेटेड प्ले स्टेशन वाला बटन नहीं दिया हुआ। Backbone का बटन की जगह मुझे लगता है प्ले स्टेशन का बटन यहाँ पर रहता तो बेटर रहता। उसके अलावा यहाँ पर जो टच पैड है उसको भी आपको जो स्क्रीन से ही एक्सेस करना होगा, तो ये फंक्शन भी आपको यहाँ पर नहीं मिलता है। तो ओवरऑल मुझे यहाँ पर ये जो कंट्रोलर है backbone one for PlayStation five वो मुझे काफ़ी सही लगा। अगर आपको हैंड एंड कंसोल्स पसंद है तो डेफिनेटली यहाँ पर आपके जो प्ले स्टेशन 5 को एक तरह से पोर्टेबल हैंड एंड कंसोल में कन्वर्ट कर देता है और आप कहीं से भी प्ले स्टेशन की जो गेम्स है उसे खेल सकते हो रिमोट प्ले के थ्रू। किसी तरह से मुझे यहाँ पर कोई भी जैसे डिले या फिर इनपुट लैग नहीं दिखा है, जैसा यहाँ पर आप देख सकते हो मेरे पीछे यहाँ पर प्ले स्टेशन चल रहा है। आ, लेकिन जैसे बताया ये जो कंट्रोलर है इंडिया में यहाँ पर ऑफिशियली लॉन्च नहीं हुआ है, लेकिन अगर आपको इस कंट्रोलर को इंडिया में खरीदना है तो यहाँ पर ऑब्वियसली आपको थोड़ा सा ज़्यादा पे करना होगा। लेकिन अगर आपको खरीदना है तो मैंने यहाँ पर इसको यूट्यूब शॉपिंग लिस्ट में यहाँ पर नीचे ऐड कर दिया है, जहाँ से आप इसको खरीद सकते हो। आ, तो आपको कैसा लगा ये backbone one PlayStation five controller, ये आप मुझे कमेंट करके बताओ। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो लाइक कर देना और इस तरह का कंटेंट देखना चाहते हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो। तो मिलते हैं इसी तरह की अगर एक्साइटिंग वीडियो के साथ और मैं आपको मिलूंगा अगली बार।